Welcome to my channel Sharma Classes PCM. Last lecture में मैंने आपको Sets Chapter-1 का Miscellaneous Exercise यानी विविध प्रश्नावली का question number 1 से 4 तक का सलूशन बता दिया था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इस वीडियो में हम लोग इस Sets का Miscellaneous Exercise के लिए क्वेश्चन नंबर 5 से 8 तक का हल देखेंगे। चलिए देखते हैं और पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 क्या है आपके सामने। ये क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने है। कह रहा है दिखाइए कि यदि ए सबसेट ऑफ बी तो C minus B subset of C minus A. अंग्रेजी में क्या है वो भी देख लेते हैं। So that if A subset of B then we have to prove that C minus B subset of C minus A. इसके लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस हम बताने जा रहे हैं, वो जरा वो बारीकी से देखिएगा क्या कह रहा है। चलिए सॉल्यूशन को आगे बढ़ाते हैं प्रॉपर्टी के साथ। प्रॉपर्टी जब तक याद नहीं रहता है Sets में, Sets को पढ़ने में मज़ा नहीं आता है, इसलिए प्रॉपर्टी को भी बहुत बारीकी से पढ़ना पड़ता है। इसमें टोटल हम प्रॉपर्टी को ही अप्लाई करेंगे, बिना प्रॉपर्टी ये Sets बेकार हो जाता है, अधूरा हो जाता है। तो Sets के लिए प्रॉपर्टी आपको बार-बार रिवीजन करते रहना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। मान लिया A according to question subset of B है, यानी कि बी बड़ा सेट और उसी का छोटा सेट यानी कि बी का सबसेट ए है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या हुआ, ये प्रतीकात्मक भाषा में ए यानी x belongs to A imply that x belongs to B, ठीक। इसका दूसरा अर्थ क्या हुआ, ए का अवयव बी में भी है। दूसरे अर्थ में हम क्या कहेंगे कि बी का अवयव अगर ये ए में नहीं है, इसका दूसरा अर्थ भी लेकर हम चल सकते हैं। फिर से इसको रिपीट कर देते हैं, जरा इसको दोबारा समझने की कोशिश कीजिएगा। X belongs to A imply that x belongs to B और x not belongs to B imply that x not belongs to A, यानी कि ए का अवयव बी में होगा, अगर बी का अवयव ए में नहीं होगा, यानी कि इस तरह से भी इसको डिफाइन कर सकते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं, इसका अर्थ तो क्लियर हो गया, ए का अवयव बी का भी अवयव होता है, क्योंकि ए छोटा सेट होता है और बी उसका बड़ा सेट होता है, ठीक है ना। इसको दूसरे अर्थ में अभी आपको दिखा दें, ये देखिए ये क्या है, ए, और ये क्या होगा आपका कैपिटल बी, ठीक है ना। तो ए का अवयव बी का भी अवयव है। दूसरे अर्थ में क्या कह रहा था कि बी का अवयव कोई एलिमेंट ना हो तो वह ए का भी एलिमेंट नहीं हो सकता, क्योंकि बी के अंतर्गत ए है, ठीक है ना। यही चीज़ यहाँ पर कह भी रहा है, बस थोड़ा सा इतना समझना था यहाँ पर। आगे क्या कह रहा है, according to question x belongs to C minus B imply that x belongs to C and x not belongs to B. X C का तो अवयव होगा लेकिन बी का अवयव नहीं होगा, ठीक ना। Imply that x belongs to C and x not belongs to A, ऐसा क्यों लिख दिया इसके विषय में जरा चेक कर लीजिए। क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर कह तो रहा है ए सबसेट ऑफ बी, तो अगर ए का अवयव है तो बी का भी होगा, ए का अवयव नहीं है, बी का अवयव नहीं है तो ए का भी अवयव नहीं होगा, ठीक ना, ए का अवयव नहीं होगा। तो इस तरह से इसकी प्रतीकात्मक भाषा हम क्या लिखेंगे, x belongs to C minus A, ये ब्रैकेट में हम कर दे रहे हैं। इस तरह से हमने क्या देख लिया कि x belongs to C minus B imply that x belongs to C minus A, यानी कि सी माइनस बी अवयव सी माइनस ए का भी अवयव है। अब जरा आगे इसको बढ़ाते हैं, ये तो सिद्ध हो गया। हम यहाँ पर क्या लिख दिए हैं, देखिए लिखा हुआ है सेकंड प्रोसेस। किसी क्वेश्चन का सेकंड प्रोसेस अगर समझ लेते हैं तो पेपर में अगर एक प्रोसेस आप भूल जाते हैं बाय द वे, तो दूसरा प्रोसेस काम करता है, नहीं तो फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट होता है कि कैसे हल करें, वो आदमी उसमें टेंशन में आ जाता है। इसका समाधान एक ही है, दूसरा प्रोसेस भी समझ लिया जाए। चलिए देखते हैं, यहाँ पर कह रहा था ए सबसेट ऑफ बी, तो स्वाभाविक है ए छोटा सेट है और बी उसका बड़ा सेट है, और ए बी इन बी के सबसेट ए है। तो अगर इस वन टू थ्री फोर में, ठीक है ना, दो दो का हम सबसेट तैयार करें तो वन टू ए में मिल जरूर जाएगा। अतः इससे क्या साबित हो रहा है, A is subset of B, जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है।
अब आगे कुछ और भी जानने की कोशिश करें। यहाँ पर तीसरा एलिमेंट सी ले, ले लिया है, सी सेट ले लिया हमने, क्या ले लिया 1 2 3 4 5। सी के विषय में कोई अलग से कंडीशन दिया हुआ नहीं है, तो हमने ए वाले एलिमेंट को भी अप्लाई कर लिया, बी वाले एलिमेंट को भी अप्लाई कर लिया और सी वाले एलिमेंट को भी अप्लाई कर लिया। ए देखिए छोटा सेट है, छोटा सेट बना दिया 1 2 के रूप में, क्योंकि हमने ए ले लिया था सेट के रूप में 1 2। बी के लिए हमने ले लिया 1 2 3 4, तो बी बड़ा ये सर्किल है और बी के अंदर में क्या है 1 2 3 4। ठीक, यहाँ से तो इतनी बात क्लियर हो गई। अब जरा इसी ए बी और सी को देखते हुए सी माइनस बी जरा निकाल लें। सी में है एलिमेंट 1 2 3 4 5 और बी का एलिमेंट है 1 2 3 4, तो 1 2 3 4 ये वाले जरा अंडरलाइन करते हैं 1 2 3 और 4, ये मिल गया इसमें। तो माइनस करना है, बी के पूरे एलिमेंट को हटाना है, तो क्या बच जाएगा, ये वाला एलिमेंट 5 बच गया। तो C minus B equal to 5 set के रूप में मिल गया हमें। अब जरा सी माइनस ए जरा चेक कर लीजिए, तो सी का एलिमेंट हमने रख दिया 1 2 3 4 5, ठीक, और ए का एलिमेंट रख दिया 1 2, चेक कर लीजिए ना, सी के ए के वैल्यू 1 2 तो गिवन ही है ही। तो ये जो 1 और 2 है, 1 2 को अंडरलाइन कर दे रहे हैं, इसी को सी में से हटा देना है कॉमन के रूप में। तो हमें क्या मिल जाएगा, C minus A equal to 3 4 और 5, जो कि दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से सी माइनस बी के एलिमेंट को देखें और सी माइनस ए के एलिमेंट को देखें तो क्या दिखाई दे रहा है, 5 is subset of 3 4 5। देख लीजिए 5 is subset of 3 4 5। 5 के विषय में हमने लिख दिया C minus B is subset of 3 4 5 की जगह पर हमने लिख लिया सी माइनस ए। तो इस तरह से सिद्ध हो गया C minus B is subset of C minus A, hence proved. देखिए कितना अच्छी तरह से हमने दो प्रोसेस दे दिए। अब देखिए question number 6 क्या कह रहा है। 6 में है क्वेश्चन, मान लीजिए कि P A power set of A equal to power set of B, तो हमें सिद्ध करना है A equal to B. Assume that power set of A equal to power set of B, then prove that A equal to B. एक पी ए को कहते हैं पावर सेट, ठीक है ना। तो पावर सेट के लिए एक अलग से एग्जाम्पल से हम पूरे पावर सेट को ही समझा दें पावर सेट होता क्या है। जब तक उसके विषय में ना जानो तो उसके डेरिवेशन को आप कैसे अटेंड करोगे। तो चलो उसका उदाहरण देख लेते हैं। मान लिया A equal to 1 2 है, तो इसका एलिमेंट कितने हो गए, 2। तो पावर सेट का एलिमेंट कितना होगा, 2 के पावर एन।
एन की वैल्यू हम रखेंगे क्या, टू, तो टू के power two equal to four. तो नंबर ऑफ पावर्स ये सेट यानी कि इसका सबसेट कितने हो, हो जाएंगे, फोर। जरा देखिए इसका सबसेट कितना होगा, कैसे हम चेक करते हैं वो भी बारीकी से आप ध्यान से देखिएगा। वन और टू दो ही एलिमेंट है, ध्यान दीजिए। तो पावर यानी कि इसका सबसेट कितना होगा, subset S U B S E T, subset पहले लिख लीजिए, अब बाद में इंटरसेक्शन वो ये करली ब्रैकेट अंत में लगा दीजिएगा तो पावर सेट हमें मिल जाएगा। तो इसका सबसेट कैसे मिलेगा, एक भी एलिमेंट नहीं वह फाइव हो गया, एक एक एलिमेंट वन और टू लिख दिए तो ये आपको ये सबसेट वन और टू के रूप में मिल गया। एक भी नहीं एलिमेंट, एक एक एलिमेंट और अंत में क्या रख दिया, दो, दो दोनों वाले एलिमेंट। तो टोटल एलिमेंट कितने हो गए, वन टू थ्री और फोर, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये चीज़ चेक कर लीजिए कि पावर सेट में ये जो भी एलिमेंट होता है उसका टू के पावर एन से सॉल्यूशन प्राप्त करने पर मिलता है, इसी को हम पावर सेट कहते हैं। ठीक, अब जरा पावर सेट के लिए सॉल्यूशन को अटेंड करना चाहते हैं वो भी देख लीजिए। माना एक्स ए का कोई एलिमेंट है, अवयव है, ठीक है ना, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, एक्स बिलोंग्स टू ए। एक और बात याद कर लीजिए, एक्स क्या है, ए का एलिमेंट है, इस ए का एलिमेंट है, तो उसका सेट क्या होगा, एक्स कैपिटल एक्स। शुरू शुरू में हम आपको जब समुच्चय यानी कि सेट पढ़ाना शुरू किए थे तब हम आपको बताए थे कि जितने एलिमेंट होते हैं उसको स्मॉल से प्रदर्शित करते हैं और कैपिटल से अगर प्रदर्शित हुआ है तो ज़रूर वो सेट होगा। तो कैपिटल के रूप में एक्स क्या है, सेट है, उसका सभी एलिमेंट स्मॉल एक्स के रूप में रख दिया, तो x equal to small x का सेट हो गया। यहाँ पर क्या कह रहा है, एक्स सबसेट ऑफ ए, यानी कि ए क्या है, एक्स का सुपर सेट हो गया। ठीक, एक्स छोटा सेट और ए यहाँ पर हो गया आपका बड़ा सेट। अब चलिए शुरू करते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा था, X belongs to A imply that capital X belongs to power set of A, चूंकि गिवन है power set of A equal to power set of B, तो हम लिख सकते हैं imply that capital X belong, ये belongs to power set of B, क्योंकि ये इक्वल टू है। देख लीजिए ध्यान से देखिए, power set of A equal to power set of B, P A equal to P B, तो वही हमने पी ए इक्वल टू हमने क्या रख दिया, पी बी।
हमने लिख भी दिया क्योंकि P equal to P B दिया है, गिवन है। इसका इम्प्लाइड करके क्या लिख दिया, इसका उल्टा हम क्या लिखते हैं, यानी कि इसके जगह पर ये तो इसका उल्टा, तो वही चीज़ है, ये capital X belong to P B, तो इसका अपोजिट क्या होगा, आगे बढ़ाएंगे तो क्या मिलेगा, इसका स्मॉल एक्स बिलोंग टू है तो कैपिटल बी हो गया, यानी कि इसका एलिमेंट जो होगा पावर सेट का एलिमेंट होगा, ठीक है ना। अब आगे इसका मतलब क्या हुआ, x belongs to A imply that x belongs to B. यहां तक इक्वेशन नंबर वन के रूप में इसको देखते हैं, मानते हैं। इस तरह से हमने आपको क्या बता दिया कि ए सबसेट ऑफ बी। अब हम इसका फिर से दोबारा सोल्यूशन आगे बढ़ाते हैं। माना वाई बी का कोई अवयव है, इसका मतलब क्या हुआ, कैपिटल वाई सेट हो गया और उसका जो एलिमेंट है स्मॉल वाई हो गया, ठीक, और capital Y is subset of B. जैसा कि ऊपर हमने हल किया था, जहाँ जहाँ एक्स था वहाँ वहाँ पूरे सिस्टम को वाई कर देंगे, कुछ नहीं करना है। आप चाहो तो अपने मन से इस सॉल्यूशन को सॉल्व कर सकते हो। जहाँ जहाँ स्मॉल एक्स था वहाँ वहाँ आपको क्या करना है, स्मॉल वाई रख देना है। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए आपके सामने हो गया, क्या कह रहा है, y belongs to B imply that y belongs to ये पी बी, ठीक है ना, P B means power set of B, और चूंकि आपके क्वेश्चन में गिवन है power set of B equal to power set of A दिया हुआ है ये चीज़, तो capital Y belong to power set of A. इसके आगे इम्प्लाई करके हमने क्या लिख दिया, <clears throat> small y element belong to set capital A, ठीक। तो इस तरह से हम दोनों को अगर मिलाने की कोशिश करें तो क्या लिखेंगे, y belongs to B imply that y belongs to A, ये चीज़ लिखा हुआ है। इसका प्रतीकात्मक भाषा क्या है कि capital B is subset of capital A, y belongs to B imply that y belongs to A. क्या प्रतीकात्मक भाषा है, क्या चीज़ अभी हम आपको बताए थे, B is subset of A. ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। अभी उपरोक्त दोनों तथ्यों से हमने क्या देखा, इक्वेशन वन में हमने देखा कि ए सबसेट ऑफ बी, और इक्वेशन नंबर टू में हमने देख लिया कि B is subset of A. अतः दोनों कंडीशन को एक साथ अप्लाई करके हम देखते हैं तो मिलता है कि ए इक्वल टू बी, यानी कि दोनों सेट आपस में बराबर हो गए, हमें यही सिद्ध करना था। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, किन्हीं भी दो समुच्चयों ए तथा बी के लिए क्या यह कथन सत्य है कि P A union P B equal to P A union B. Check करना है, क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर, ठीक है ना। अंग्रेजी में हम इसको पढ़ना चाहते हैं, is it true that for any set A and B power of set of A union power set of B equal to power set of A union B, question mark. Justify your answer. तो इसका सोल्यूशन क्या करेंगे, आगे बढ़ा करके अगले पेज में देने वाले हैं। पीटीओ लिखा हुआ है ना, ये देखिए पीटीओ लिखा हुआ है, आपके आगे सोल्यूशन मिलने वाला है, चेक कर लीजिए, ठीक। अब आगे क्वेश्चन ये दिखाई दे रहा था और उसके सामने आंसर भी अब आपको दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पर थोड़ा सा सिंपल करने के लिए सेट ए और सेट बी को बहुत ही छोटा सेट वन वन एलिमेंट करके लिख लिया, क्योंकि बड़ा सेट जितना लेंगे तो चूंकि ए और बी का हमें यूनियन लेना है वो बहुत बड़ा हो जाएगा। क्योंकि आप जानते हैं कि पावर सेट भी हमें अटेंड करना है, तो पावर सेट जो होता है टू के पावर एन उसके एलिमेंट होते हैं, तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो आपको समझने में परेशानी होगी। तो परेशानी को कम करने के लिए हमने क्या कर लिया कि ये छोटा-छोटा सेट ए और बी का हमने बना लिया, ठीक। और इसका वेन डायग्राम दिखाई दे रहा है, ए में एलिमेंट वन है दिखाई दे रहा है और बी में एलिमेंट टू है। तो A union B equal to क्या होगा, A union B equal to one, union two, one element और टू एलिमेंट का ये कॉम्बिनेशन हो गया। अब पावर सेट ऑफ ए की बात करें, चूंकि ए दिया हुआ है वन एलिमेंट के रूप में, तो टू के पावर एन के जगह पर वन कर दें तो इक्वल टू क्या मिला हमें, टू के पावर वन यानी कि टू, यानी कि पावर सेट के एलिमेंट कितने होंगे, टू। कैसे मिलते हैं जरा उसको भी हम बता दें। ये एक एलिमेंट है तो ये एक भी एलिमेंट नहीं, वो नल सेट हो गया, और एक एलिमेंट वन हो गया और उसका करली ब्रैकेट में क्लोज कर दिए तो पावर सेट ऑफ ए मिल गया, ठीक। फिर से बी का एलिमेंट देखिए टू, एक एलिमेंट है यहाँ पर, इसका पावर सेट बनाने के लिए सबसेट देख लीजिए, एक भी एलिमेंट नहीं, फिर एक एलिमेंट हो गया। इस प्रकार से कर्ली ब्रैकेट क्लोज कर लिए तो हमें पावर सेट ऑफ बी मिल गया। पावर सेट ऑफ ए और पावर सेट ऑफ बी ये सर्किल के रूप में आगे आपको दिखाई दे रहा है। Power set of A power set of B में दोनों में कॉमन क्या है, phi. Power set of A power set of B में कॉमन क्या है आपका, ये देखिए फाई हो गया। पावर सेट ऑफ ए में फाई और ये वन का ये सबसेट है यहाँ पर एलिमेंट, और पावर सेट ऑफ बी में फाई है और टू का सबसेट है, दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से P A union P B क्या होगा, यहाँ से लेकर के ये दोनों फाई वन और टू, फाई वन और टू, ये मिला power set of A union power set of B. ठीक, आप प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। क्योंकि क्वेश्चन में हमें power set of A union B भी फाइंड करने के लिए कह रहा है, तो चूंकि ए वन है बी टू है, तो A union B equal to one और टू होगा। तो इसमें नंबर ऑफ पावर सेट कितना मिलेगा, टू के पावर टू इक्वल टू ये फोर मिलने वाला है। देखिए number of power set of A union B equal to ये two power two equal to four. ठीक, तो P A union B equal to क्या होगा, दो एलिमेंट होने के कारण एक भी एलिमेंट नहीं, नल सेट हो गया, एक एक एलिमेंट मिल गया यहाँ से यहाँ तक, और ये दो तो है ही, तो दो वाले भी आ गए, एक भी नहीं एलिमेंट, एक एक वाले एलिमेंट, और ये दो है तो दोनों वाले एलिमेंट। तो ए यूनियन बी के हम जितने भी ये सबसेट मिल रहे थे उसको करली ब्रैकेट में क्लोज कर दिए, तो power set of A union B मिला। तो अब जरा एक बात देखिए, power set of A union power set of B को इक्वेशन वन मान लें, और इसके बाद में power set of A union B को हम इक्वेशन नंबर टू मान लें, तो जरा चेक करके देखते हैं क्या ये दोनों एलिमेंट सब में मिल रहा है। फ्रॉम वन एंड टू चेक करके देखते हैं। ये देखिए फाई है इसमें, तो इसमें भी फाई मिल गया, ये वाला वन तो इसमें भी वन मिल गया, ये वाला टू तो इसमें भी टू मिला, लेकिन ये वन टू उसमें नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, power set of A union B not equal to power set of A union power set of B. तो यही चीज लिखा हुआ है, power set of A union power set of B not equal to power set of A union B. इस प्रकार से यह आपका सोल्यूशन प्राप्त हुआ।
अब क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है, एट नंबर का क्वेश्चन, किन्हीं दो समुच्चयों ए तथा बी के लिए सिद्ध कीजिए A equal to A intersection B union A minus B. Second part में हमें सिद्ध करना है, प्रूव करना है A union B minus A equal to A union B, यानी कि दो पार्ट हमें सिद्ध करना है। चलिए आगे इसको अंग्रेजी में क्वेश्चन क्या दिया हुआ है वो भी हम पढ़ लेते हैं। So that for any sets A and B we have to prove that A equal to A intersection B union A minus B, and second question is A union B minus A which is equal to A union B. ठीक, अब इसका सॉल्यूशन फर्स्ट पार्ट को अटेंड करने से पहले हम ए माइनस बी को जरा समझ लेते हैं। ए माइनस बी का अर्थ क्या है। पहले तो ये देखिए, ये ए का सर्किल है, ये बी का सर्किल है। जब भी हम ए माइनस बी पता करेंगे तो जो निगेटिव होता है उस सर्किल को पूरी तरह से छुपा देते हैं। देखिए ए बी निगेटिव है, उसके सर्किल को हम छुपा देते हैं, तो हमें जो बचा हुआ पार्ट दिखाई दे रहा है वही ए माइनस बी होगा। मतलब क्या हुआ, ए में एक्स का एलिमेंट ए में तो है परंतु बी में वह एलिमेंट नहीं है। तो इसको हम दूसरे हिसाब से कैसे लिखते हैं, A minus B equal to X such that X belongs to A and X not belongs to B. ठीक, आपको हम पहले बहुत पहले बता चुके हैं कि ए एंड का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन, और और का मतलब होता है यूनियन, और एंड का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। ठीक, तो यहाँ पर एंड का मतलब क्या होता है, इंटरसेक्शन। तो आसानी से ए इंटरसेक्शन बी नॉट का मतलब बी डैश के रूप में भी हम लिख सकते हैं, यानी कि A minus B equal to हम क्या लिख सकते हैं, A intersection B dash. Mind करने योग्य बात क्या है कि जो निगेटिव होगा उसको उसके ऊपर डैश कर दीजिए, क्योंकि वह एलिमेंट नहीं होता है उसमें शामिल। अब हम शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट, आपके सामने नीचे है। इसमें देखिए एल एच एस हमें सिद्ध करना है, ए आर एच एस आपके सामने है, आर एच एस को ही हम अटेंड करने जा रहे हैं। आर एच एस गिवन है A intersection B union A minus B. Minus वाले को हम अभी ऊपर बता चुके हैं कि ए इंटरसेक्शन बी डैश रख देते हैं, निगेटिव वाले को डैश कर देते हैं, इंटरसेक्शन चिन्ह लगा देते हैं, ठीक है ना। इक्वल टू क्या हुआ, A intersection B union A intersection B dash equal to, इन दोनों में जरा कंपेयर करके देखिए कि ए इंटरसेक्शन और ए इंटरसेक्शन दोनों में मिल रहा है। फिर से दोबारा हम आपको बता रहे हैं, इस दोनों ब्रैकेट में चेक कीजिएगा तो पता चलेगा ए और इंटरसेक्शन तथा यहाँ पर भी ए और इंटरसेक्शन दोनों में इक्वल है, तो दोनों में इक्वल है तो कॉमन कर लीजिए। तो इन दोनों को हमने कॉमन कर लिया तो क्या मिला, A intersection B union B dash. A जो दोनों में कॉमन है वो कॉमन कर लिए, बी यूनियन बी डैश। ठीक, अब ये रहा एक बात बताइए कि बी यूनियन बी डैश क्या होगा। ये एक आयत ले लिए, ये यूनिवर्सल सेट के रूप में, सार्वत्रिक समुच्चय के रूप में। अगर ये बी है सपोज कर लीजिए, तो बाहर के क्या एलिमेंट होगा, बी डैश होगा। तो बी का एलिमेंट और बी डैश का एलिमेंट चारों तरफ से इन सब का ये सम क्या हो गया, यूनियन क्या हो गया, सार्वत्रिक समुच्चय हो गया, यूनिवर्सल सेट। थोड़ा सा एक बात अलग से हम बता दें कि यूनियन को यू से प्रदर्शित करते हैं और यूनिवर्सल सेट को भी यू से प्रदर्शित करते हैं, तो इसमें पता नहीं चलता है कि कौन यूनियन है और कौन यूनिवर्सल सेट है। तो एक काम हम करते हैं, ऊपर एक साइड में चिन्ह लगा देते हैं, यू तो रहता है लेकिन एक चिन्ह के द्वारा हम आइडिया लगा लेंगे कि ये वास्तव में यूनिवर्सल सेट है और ये वास्तव में यूनियन है। चलिए ठीक, आगे बढ़ाते हैं। तो A intersection B union B dash को हम क्या कहेंगे, इसी क्रम में यूनिवर्सल सेट। अब जरा एक बात बताइए आप, ए इंटरसेक्शन यू में इंटरसेक्शन क्या है, छोटा सेट, तो यहाँ पर ये बड़ा सेट है, ये छोटा सेट है, तो इंटरसेक्शन में हमेशा छोटा सेट मिलता है, तो वही छोटा सेट हमने ए लिख दिया, तो यही एल एच एस हमें सिद्ध हो गया। तो इस प्रकार से हमने सिद्ध कर दिया R H S equal to L H S, A intersection B union A minus B equal to A, ये प्रूव हो गया। अब सेकंड पार्ट के लिए एल एच एस देख लेते हैं। सेकंड पार्ट ये है आपका, एल एच एस क्या है, A union B minus A. तो जैसा कि अभी आपको ऊपर बताए थे कि जो निगेटिव होता है उसको ये इंटरसेक्शन करके उसी को डैश कर देते हैं। डैश का मतलब ए नॉट हो गया, ए निगेटिव मतलब ए नॉट, ठीक। अब इसको वही चीज यूटिलाइज कर दीजिए तो हमें मिला B intersection A A not. तो इसको कॉम्बिनेशन के रूप में कैसे हम देखते हैं, किस तरह से जुड़ता था पहले, इसको पहले हम बता चुके हैं। यहाँ पर डायरेक्ट प्रॉपर्टी अप्लाई करने जा रहे हैं। कैसे हम इसको तोड़ेंगे, ए यूनियन बी ठीक, ये चीज़ दिखाई दे रहा है ए यूनियन बी यहाँ से और यहाँ तक। फिर से इंटरसेक्शन यही वाला यहाँ पर रख दिया, फिर से लिख दिया ए यूनियन ए डैश। जिस प्रकार बी यूनियन बी डैश को यूनिवर्सल सेट कहते हैं, ठीक उसी तरह से ए यूनियन ए डैश को भी हम यूनिवर्सल सेट, देखिए इस चिन्ह के द्वारा यूनिवर्सल सेट के रूप में हम प्रदर्शित कर दिए। इंटरसेक्शन में आपको हम बताए थे कि यूनिवर्सल सेट बहुत बड़ा सेट होता है और उसके अतिरिक्त जो भी सेट होता है उसका छोटा सेट होता है। इन और इंटरसेक्शन में क्या होता है, दोनों का कॉमन होता है। तो इस प्रकार से ए यूनियन बी और यूनिवर्सल सेट में ए यूनियन बी क्या होगा, दोनों में कॉमन होगा, तो हमने लिख दिया ए यूनियन बी। इस प्रकार से हमने सिद्ध कर लिया कि L H S equal to A union B equal to R H S.
इस प्रकार यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इससे हम लोगों का हौसला बुलंद होता है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.